उत्तर प्रदेश के गलियों से निकलकर बोर्ड परीक्षा में छा गया एक युवा, जिसकी कहानी आपको जरूर सुननी चाहिए। मिलिए तरुण सिंह से, जो मेरठ के एक छोटे से गांव से है। तरुण के पिता मोहनलाल एक गाड़ी चालक हैं और उनकी मां पूनम एक फैक्ट्री में काम करती है। इन कठिन परिस्थितियों में भी तरुण ने कभी हार नहीं मानी।
मम्मी पापा ज़्यादा बड़ा काम नहीं करते, मतलब पापा ड्राइवर हैं और मम्मी भी ऐसी एक फैक्ट्री में काम करती हैं। और मम्मी का बहुत बड़ा योगदान है, उन्होंने मुझे फ़ोन वगैरह दिला दिया था पढ़ने के लिए।
तरुण ने अपनी पढ़ाई के लिए अद्वितीय जुनून दिखाया। उन्होंने एक पुराने मोबाइल फोन का उपयोग करके ऑनलाइन संसाधनों से पढ़ाई की। उनका दिन सुबह 4 बजे शुरू होता और रात के 2 बजे तक पढ़ाई में ही बीतता।
और मम्मी का बहुत बड़ा योगदान है, उन्होंने मुझे फ़ोन वगैरह दिला दिया था पढ़ने के लिए। ट्यूशन था, एक दो थे, बाकी स्कूल और ऑनलाइन ही पढ़ता था बस।
कितने घंटे की पढ़ाई करते थे?
घंटे तो ऐसे क्या बताऊँ।
अपनी शिक्षा के दौरान तरुण को कई चुनौतियों का सामना करना पड़ा। उन्होंने न केवल आर्थिक बल्कि शैक्षणिक बाधाओं को पार किया। उनके शिक्षकों की मदद और उनके अपने अथक परिश्रम से तरुण ने यूपी बोर्ड में उल्लेखनीय सफलता हासिल की। तरुण की सफलता ने सभी को आश्चर्यचकित कर दिया। उन्होंने 500 में से 482 अंक प्राप्त किए, जिससे वह यूपी बोर्ड में टॉपरों में शुमार हो गए। यह उनके परिवार के लिए गर्व की बात है और उनके समुदाय के लिए प्रेरणा का स्रोत है। तरुण का कहना है कि सफलता के लिए लगातार मेहनत और समर्पण जरूरी है। उन्होंने युवाओं को संदेश दिया कि किसी भी परीक्षा में सफल होने के लिए आखिरी समय की तैयारी नहीं, बल्कि नियमित अध्ययन और पूर्ण समर्पण आवश्यक है।
शुरू से बच्चे सीरियस नहीं लेके चलते, सोचते हैं कि पेपर जब पास आएंगे तब पढ़ेंगे, पर मैंने ऐसा नहीं करा, मैं शुरू से ही पढ़ता हुआ चला था ढंग से।
इस बच्चे को जो भी सुविधाएं चाहिए होंगी विद्यालय की तरफ से, विद्यालय उसमें पीछे नहीं हटेगा और इसकी पूरी आगे तक सहायता।
तरुण की कहानी ने साबित कर दिया है कि कठिन परिश्रम और दृढ़ निश्चय से किसी भी चुनौती को पार किया जा सकता है। local18 Meerut से विशाल भटनागर की रिपोर्ट।